जी मेरा परस्नल मुफाद है ये फूरा टिक्या पाड़ा इस टिक्या पाड़ा के तमाम बच्चे मेरे अपने बच्चे है अगर उनको फायदा पहुचाने के लिए ये मेरा परस्नल मुफाद है तो 100% ये मेरा परस्नल मुफाद है मैं अपने ठिक्या पाड़ा के बच्चों पर दोगी हमकी सफेज दाज उनको आभी तनका जो मिलती है वो साड़ेशी हारी जस्टिमाड़ उनली 6500 मौना अब लाम अर्षानल कादरी जो कुर इंडिसान में नहीं बल्के बैरिम इंडिसान में भी आज़ा जाते हैं इमाम जापका तंखा 12000 ते तनहा है तनहा है तनहा है सोचिए इन तीनों को मिलाके 12000 तनहा है झाल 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 नमस्कार आदाब खार मगदा में दा कोलकता निउस चैनल और एजवी निउस चैनल में मैं अभी मौजूद हूँ ठीकिया पड़ा हयात प्लेस हॉल में आज एक एहम मुद्दो पर काफी अच्छी चर्चों पर बाती हुई है यहाँ पे काफी सारे लोग जो काफी सारे पर लड़ने के लिए मर मिटने के लिए तयार और यहां पर काफी सारे उमर दराज और मेरे नौजवान भाई और हमसे भी काफी उमर दराज लोग भी यहां मौजूद है आज इस मुद्दों पर बात हो रही थी जो वकफ प्रॉपरटी के जिसके पर इलीगल कंस्रक्शन चल रहा है उसके अपर में एक अधारा आज जो है यहां पर मुकंबल हुआ है उस अधारे के तोर पर इन लोगा कुछ मुद्दा है जो वकफ इस्टेट से करना चाहते है आई यह इस चंद सवालाओं में यहां के जो अधारे के जो है सबसे मेरे नहीं पता है कि आप किस में नमास पड़ता हूँ और जब मैं बीवी मज़ीद के हालात को देखता हूँ तो मेरे आँख से आँसों निकल जाते हैं मैंने एक दफ़ा बीवी मज़ीद में मीटिंग हो रही थी तो बीवी मज़ीद में खुद में खड़ा होकर कहा कि जिस मज़ीद की एतनी टू असिरुनिसा बीवी अल्ला ताला उनको जन्नत नसीब अता फरमाएं मेरा मुतालबा सिर्फ यह है वक बोर्ट से भी जो लोग वरॉक प्रॉपिटी के ठीकदार बने हैं इलेगल ठीकदार वो अपने आपको लैंडलोड कहते हैं या लैंडलेडी मैं उसको सिर्फ एक इसमें आपको कुछ पर्सनल मुफात है इसमें पर्सनल मुफात नहीं है इसमें सिर्फ लेलाहियत के साथ अल्ला रसुल को राजी करने के लिए हम लोग यह काम कर रहे हैं कल को अगर माल लीजे आवाम में और कोई उटके कहता है कि यहां तो काफी सारे लोग थे हैं आप में मंजिन मगर लोग आते गया और कारवा बनता गया जो लोग वाव प्रॉपटी पर कफ़ा करकर बेटे हुए जो लोग मस्जीद कमिटी में जो लोग एक हफ्ता पहले कहते थे मस्जीद कमिटी वाले के विया नौट कंसर्ण अबॉट इस हम लोग सिर्फ मस्जीद को मुझ में नहीं आया है खेर उनका स्टैंड उनके पास लेकिन माई माई डिमांड इस डैट ऑन बियाफ दिस तन्जीम उसका फाइदा उसका हक मिलना चाहिए मैंने मुटालबा यहां रखा कि उस प्रॉपटी में उस प्रॉपटी के उपर एडुकेशनल इंस्टिशन बनन चाहिए या कोई कॉमन हाल बनना चाहिए कुछ ऐसा काम होना चाहिए जिससे अशिरुनिसा की रूप को शांती मिले अशिरुनिसा बीवी जब अपनी कबर में लेड़ कर देखती होंगी कि मेरी जमीन पर लोग इलिकल तरीके से कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं और इलिकल तरीक है जी असलाम अलेकुम जी मेरा परसनल मुफाद है ये पूरा टिक्या पाड़ा इस टिक्या पाड़ा के तमाम बच्चे मेरे अपने बच्चे है अगर उनको फायदा पहुचाने के लिए ये मेरा परसनल मुफाद है तो हंड़ेट परसनल मुफाद है मैं अपने टिक्या पाड़ा के बच्चों के लिए, मैं अपने ठीक्या पाड़ा के अवाम के लिए, मैं ठीक्या पाड़ा के मुस्तक्बिल के लिए लड़ने के लिए आवाज उठाया हूँ, यही मेरा पाड़ा के तो अल्ला की गैबी ताकत है, उसपे हमें भरुसा है, हम माझब मुष्टुफा सललला अलोली सललम के उमत में से हैं, और हमें भरुसा है, कि मुझे गैबी ताकत, अल्ला के ताकत मेरे साथ है, और तूरे टिक्या पड़ा के अवाम, मैं अपील करूँगा जो आए थे वो तो मेरे साथ ही है जो नहीं आए है मैं उनसे अपील करूँगा कि वो मेरे साथ आए मेरे साथ जुड़े मेरे साथ नहीं बलके हम समाम लोगों के साथ आए जुड़े और जुड़कर इस प्रोपर्टी के लिए ना के सिर्फ असीरुन न इसा बीबी वक्फ स्टेट बलके जितने भी वक्फ स्टेट है वाड नमबर 19 और वाड नमबर 20 में हम लोग अभी यहां से सुरुआत करेंगे यहां काम्याबी मिलने के बाद इमसाल आइस्ते आइस्ते आगे बढ़ने की कोशिस रहेगी और हम लोगों का यही कोशिस है कि इ माच का बला हो मुसल्मानों का बला हो आज हम देख रहे हैं कि गैर मुसलिम भी वक्फ प्रोपर्टी पे कबजा कर रहे हैं हम लोग अबाद नहीं उड़ा पा रहे हैं लोग बोल भी रहे हैं कि वो लोग गैर मुसलिम कबजा कर रहे हैं भाई मेरे मैं आपको बता दू कि जब मैं अपने भाई से नहीं लड़ सकता तो दोसरे बाहर लोगों से कैसे लड़ू पहले मैं अपने कौम के लोगों से अपनी प्रोपर्टी को बचा लू इंसालला उसके बाद और भी आगे लड़ाई जारी रहेंगे। यहां की अवाम आहिस्ता आहिस्ता वचब वचब बचाओ कुमेटी के साथ मिल रही है। लोगों में ये देखा जा रहा है कि जैसे जैसे वचब की ये बाते फैलना सुरू हुई है आस्ते आस्ते लोग जुड रहे हैं। क्यूंकि सच्चाई जो है भले ही कुछ वक्त तक द तो हमारे साथी नौजवान ने आवाज उठाया है ये सिर्फ बिभी मस्जिद वकफ प्रपटी की बात नहीं है। अभी हमारे सामने हीरा भाई ने कहा कि 1920 में जो भी वकफ जैदात को जिन लोगों ने खुद के कबजे में डाल के रखा है उसका भी एक वक्त आना है कि ये हम तमाम लोगों की कोशिस रहेगी और कोशिस होनी भी चाहिए। पेश करता हूँ महमुद भाई हीरा हैं इमरान भाई हैं और भी बहुत दिगर जितने शराज अनसारी साहब हैं और भी बहुत आराकीन हैं। मैं बता दू पहले सबसे पहले कि पूरे औल अवर इंडिया में 29 स्टेट्स हैं और सबसे टॉप टू स्टेट्स जहां सबसे जादा वक्त प्रॉपर्टी है वो उत्तर परदेश और बंगाल है। पर बंगाल में 2nd largest वक्त प्रॉपर्टी है ये बात में वाजे कर दूँ। दूसरी बात मुझे बाइज़र टिकिया पड़ा लोकल रेसिजेंस कमीटी है जो वाटर लॉगिंग पर आवाज उठा रही है हम लोगों को मदू किया गया वकप बचाओ प्रॉपर्टी कमीटी के दुआरा 12-13 ऐसी प्रॉपर्टी है ऑन बिलियस रोड में जो के मरहुमा असिरुनिसा बीबी की वक्त की हुई है और वक्त जैसा आप जानते हैं कि वक्त किया ही जाता है दीनी तालीम के लिए मदारिस के लिए स्कूल के लिए कॉलेज के लिए लैबरेरी के लिए ये को सादू वक्त लीज रूल्स है वक्त सेंटरल वक्त काउंसिल बनाई गई उसके बाद वक्त एग नाइटिन नाइटी फाइफ को हर स्टेट फॉलो करता है और वक्त लीज रूल्स 2014 जिसको अमेंडमेंट करके 2020 कहती है कि सिंपल सी अगर आप कोई दुकान या कोई मत देगा उसको दिया जाता है ये एक मैंने आपको रूल बताया सिर्क तो इतनी बड़ी प्रॉपटी को आप जब कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं और भी कंस्ट्रक्ट करके दीनी तालीम मदारिस बनाने के लिए नहीं उसको फ्लैट को सेल आउट किया जा रहा है ये अख्तिया मरहूमा और इस रूसा बीबी का जो सपना है उसको पूरा करने पे एक कदम और आगे बढ़ी है अमादा हुई है मैं टिकिया पड़ा के अवाम से गुजारिश करूंगा कि आप लोग हम लोगों का इन लोगों का साथ दें और आगे बर चड़कर काम करें लोगों के खराव अब जा रहे हैं क्या लगता कि वो लोग भी अपने कोशिश में लगे हुँगे अस्सलाम अलेकों रहमतुलाहिवबरकातहू और मैं एजबी न्यूज और कोलकाता न्यूज का सुक्र गुजार हूँ का आपके जरीये से हमारी बाते जो है वो आवाम तक पहुँचेंगी इन्शाललाह ताला और आवाम भी इन्शाललाह ताला आने वाले वक्त में हमारा साथ दून जिस तरह आपने कहा के वो भी डिफेंस कर सकते हैं हर किसी का इख्तियार है कि जब ओफेंस होता है तो डिफेंस भी होता है और ये करना भी चाहिए उनको साबित करने का पूरा मौका है कि आप साबित किजी कि आप गलत नहीं है और हम आपको साबित करेंगे कि आप गलत है हमारी जो लडाई है वो निजी लड़ाई नहीं है ये कौमी लड़ाई है और ये हक और बातिल की लड़ाई कि जैसा अताल मुस्तफा साहब ने कहा और इससे पहले भी बहुत सारे हमारे हजरात ने कहा कि असीर उन्निसाब बीवी जिन्हों ने ये प्रॉपर्टी को वफ किया था ये सोच कर कि ये कौम की काम आएगी मगर आज ये देखने को आया कि इबिलिस के कुछ चेले हैं जो इस वफ प्रॉपर्टी को लूट मार करके अपने आप को और हराम खाने का इनका आदत ऐसा हो गया है कि आपको मैं बता नहीं कि ये अपने गल्तियों पर इस कदर परदा डालते हैं कि जैसे इन लोगों ने बहुत बड़ा काम किया है हम लोगों को ये समझ में आया जैसा मुद्दा शुरू ऐसे हुआ था कि शुरुआती दौर पर हम लोगों को मालूम ये चला कि असिरुन साब बीवी इसी नंबर 1932 के जानिफ से वो जितने भी प्रॉपर्टी है मस्जिद की उनको सिर्फ और सिर्फ 120 रुपया दिया जा रहा है और चवालिस सो रुपया एवरिज बुकिंग चल रहा है उस प्रॉपर्टी में तो मेरा ये मुतालबा था मैंने आवाज इसी तरह बुलंद कि जा था फेस्बूक के जरीए से कि आकर क्यों मस्जिद को 120 रुपया दिया जाएगा और बाकी पैसा ये लोग लेंगे क्यों जैसा सेराज अत्तारी साब ने भी कहा ऑक्यूपायर कौन है ऑक्यूपायर कौन है फैसला करने वाला कि किसको कितना मिलेगा ये फैसला तो मस्ज क्या चीज़ है और कौन क्या चीज़ है उनको सिर्फ और सिर्फ ये मालूम था कि उन्होंने ये तमाम प्रोपर्टी जो है वो बीवी मस्जिद को दिया है असिर उनिसा बीवी ने वो मस्जिद को दिया था वो बोड को देखकर उन्होंने नहीं दिया था वो भी आजादी बनता है ये दिखने में हम भले से 50 हैं मगर याद रखे इंशालला अगर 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 आगर बदर के हम 303 और वहाँ पर मुनाफिक और कुफार होंगे 101 ख़जार उनके बराबर इंशालला अगर अगर आगर आगर और कुलकता नियूस का जैसा कि हमारी कॉमेटी ने ये कदम जब उठाया तो बहुत सारे जैसे जमान लोग है डर एक डर नाम का चीज होता है डर कि आप क्या कर रहे हैं आप क्या कर रहे हैं ये सब मामले में मत पढ़िये नहीं तो ये होगा तो सबसे पहले मैंने डर को दिल से निकाला कि डरना नहीं है अगर आज हम डर गए तो आज हमारा मजजिद जा रहा है कल को कंस्ट्रक्शल लाइन में ऐसा पैसा इतना पैसा हो गया है कि ये अंधे लोग न कबरस्तान के उपर भी बना के बेज़ देंगे क्या बात कहा है कबरस्तान के उपर घर बना के बेज़ देंगे और बोलेंगे मुर्दे तो नीचे दफन होते है उपर में क्या है उपर में घर बना के बेज़ देंगे फ्लैट बेज़ देंगे कि ये पैसा से कबरस्तान चलेगा होंगा कि बीबी मस्जिद के थ를ταν प्रापटी है और इम यह रख क हैं वो दो इमाम है और एक मूज्जिन है एक इमाम को जानते हैं उनकी काली डाड़ी थी वह आएं 50 साल हो गिया उनकी सफेद डाड़ी हो गई उनको अभी तंखाजू मिलती है वो साड़े छी हजार रुपिय जिस्ट इमाजिन उल्ली सिक्स ताउसन फाइफ उन्डेड मौलाना अबुलकलाम असनुलकादरी जो पूरे हिंदोस्तान में नहीं बलके बेरे उन्दोस्तान में भी जाने जाते है साड़े छी हजार रुपिय है और एक है नाइब इमाम हाफीज तही साब उनको साड़े पांच हजार रुपिय मिलता है कितना हbringen बारहाजार उगए और मौजण साब को मिलता है साड़े छाराजार रुपिया कितने हुआ वह बाई साले सोलें सुलें उल्हार रुपिया जबकि जमा मज़ीड टिक्या पड़ा में इमाम साब का तंखा 12,000 प्या सिर्थ तंहा है तंहा है सोचिए इन तीनों का मिला के 12,000 प्या तंहा जमार एजबी नूस चैनल के संगे बने रहे है बहुत बहुत शुक्रिया